Hi my beautiful people, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है ट्रिपल वन tarot चैनल के अंदर। और गाइस, आज की जो वीडियो होने वाली है उसका टाइटल है कि आखिरकार आपके जो पर्सन है इस relationship के बारे में क्या सोचते हैं, ठीक है। चाहे आप लोग कम्युनिकेशन में हैं, चाहे नहीं है, चाहे जो भी सिनेरियो आप, आप दोनों के बीच में चल रहा है, आखिरकार आपके पर्सन इस relationship को किस तरीके से देखते हैं, ठीक है, क्या सोचते हैं इसके बारे में, ओके। और इसके लिए एक कलेक्टिव रीडिंग मैंने चूज करी कि मैं कलेक्टिव रीडिंग ही करूँगी आप लोगों के लिए, because ज़्यादा एनर्जीज नहीं लाएंगे हम, थोड़ी सी एनर्जीज देखेंगे, ओके। आ, किसी, किसी से रेजोनेट होती है तो भाई बहुत अच्छी बात है, किसी से रेजोनेट नहीं होती है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं pick a card भी करूँगी इसका फिर, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। ओके, इस relationship के बारे में आपके पर्सन क्या सोचते हैं? Okay, strength, ace of pentacles, okay, hmm, कुछ कार्ड्स और लेंगे हम। Nine of pentacles, five of swords, seven of wands. Okay, हमारे पास यहाँ पे कौन कौन से साइन है वो भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ। हमारे पास यहाँ पे साइन मौजूद हैं Taurus, Virgo, Capricorn, Leo, okay, and Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius. That means कि हमारे पास एक वाटर साइन नहीं है, बाकी सारे के सारे साइन अवेलेबल हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या देख पा रही हूँ ना आप लोगों के लिए गाइस कि ये पर्सन आपको देना चाहता है कमिटमेंट। लाइक like, मुझे यहाँ पे ना ग्रुप ऑफ पीपल नज़र आ रहे हैं बिकॉज कलेक्टिव रीडिंग है तो ऑफ कोर्स, तो काफ़ी सारे जो है ग्रुप ऑफ पीपल मेरे को नज़र आ रहे हैं यहाँ पे जो चाहते हैं अपने पर्सन से कम्युनिकेशन, कुछ चाहते हैं अपने पर्सन से कमिटमेंट, और कुछ एटलीस्ट ये चाहते हैं कि ये बंदा कन्फेस ही कर दे कि ये सोच क्या रहा है, ठीक है। तो ये जो पर्सन है ना इस relationship को लेकर के पॉजिटिव है, ठीक है, लेकिन कंफ्यूजन वाला पॉजिटिव है। थक हार सा गया है बंदा, यहाँ पे मेरे को ऐसी फीलिंग्स आ रही हैं जैसे उसके दिमाग में ये थॉट चल रहा हो कि क्या ये relationship वर्थ इट रहेगा मेरे लिए, क्या नहीं रहेगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, इस तरीके के जो है कंफ्यूजन सा इसके दिमाग में चल रहा है, ठीक है। देख रहे हो आप, फोर ऑफ पेनिकल्स का कार्ड है। हो सकता है कि इस पर्सन की लाइफ में ना करियर को लेकर के कोई बहुत बड़ा ना प्रॉब्लम चल रहा हो, किसी तरीके का कोई बड़ा रिस्क सा चल रहा हो, ठीक है।
तो वो उस रिस्क की वजह से भी ये बंदा बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है। ठीक है जी, मुझे यहाँ पे ये भी लग रहा है। हम्म फॉर श्योर दूसरी चीज़ मैं यहाँ पे क्या देख पा रही हूँ ना कि बंदा अपनी प्रॉब्लम से ना ओवरकम करने की बहुत ज़्यादा कोशिश करता है बट कर नहीं पा रहा है। ठीक है? और इस relationship को वो एक तरीके से डिवाइनली गाइडेड relationship फील करता है। मतलब उसको है ना ऐसी फीलिंग आती है कि इस, ये जो बंदी है ना जिसके साथ मैं मतलब चाहे कम्युनिकेशन में हूँ, चाहे कम्युनिकेशन में नहीं हूँ, इसके साथ में ना किसी तरीके का ऐसा रिलेशन है मेरा जो कि ख़त्म नहीं हो पाता। ठीक है? ईजिली ख़त्म नहीं हो पाता। हर वक्त मेरे दिमाग में घूमता रहता है, घूमता रहता है, घूमता रहता है। ठीक है? तो इस relationship को वो निभाने के लिए ना कुछ ना कुछ प्रयास लगाने वाले हैं बहुत जल्दी। ये बंदा आपको हो सकता है जिन लोगों को कमिटमेंट का इंतज़ार है उन लोगों को बहुत जल्दी कमिटमेंट मिले इस पर्सन से, ठीक है? और कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि ये बंदा अभी थोड़ा सा समय लेगा, अभी बहुत ज़्यादा सोच विचार में लगा हुआ है, ठीक है? काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन वाली कंडीशंस में लगा हुआ है। जब इसके पास प्रॉपर स्ट्रेंथ आएगी, जब ये बंदा लड़ने को काबिल होगा, ठीक है? दिख रहे हो आप seven of rods and five of swords जब ये बंदा लड़ने के काबिल होगा देन फॉर श्योर ये आपको बताएगा कि इसके साथ एक्चुअल में क्या प्रॉब्लम चल रही थी और इसने इस तरीके से क्यों डिनाई करा चीज़ों को, ठीक है? मुझे यहाँ पे ये भी लग रहा है। तो ये जो पर्सन है ना, इस relationship के बारे में ऐसा सच कुछ बुरा सोचता हुआ मुझे नहीं नज़र आ रहा है। बस थोड़ा सा इसके अंदर स्ट्रेंथ की कमी है, ठीक है? हो सकता है आप लोगों के अंदर फैमिली इश्यूज हो बहुत ज़्यादा, ठीक है? तो स्ट्रेंथ की कमी है। दूसरा, इसके अंदर डिसीजन मेकिंग की कमी है। इसको नहीं समझ में आ रहा है इन दिनों कि मुझे क्या डिसीजन लेना चाहिए, कैसा डिसीजन लेना चाहिए, ईच एंड एवरीथिंग इसके दिमाग में इस तरीके का कन्फ्यूजन चल रहा है, ठीक है? कुछ कार्ड्स और निकाल करके हम देखते हैं कि और इस बंदे के दिमाग में क्या चल रहा है और ये पर्सन इस relationship के बारे में क्या सोचता है, ठीक है? चलिए, आई होप आप लोगों ने रीडिंग सुनने से पहले गायत्री मंत्र का जाप जरूर किया होगा। ओके, सो हमारे पास है यहाँ पे क्रिएटर। मैंने बोला ही था बंदा इसको डिवाइनली गाइडेड महसूस करता है इस relationship को। अवेयरनेस, हम्म, इंटेंसिटी, हम्म, एक कार्ड और निकालेंगे, हमारे पास है सेपरेशन। या डेफिनेटली कंफ्यूजन की वजह से है उसके साथ ये प्रॉब्लम, या फिर हो सकता है कि आप लोगों के जो पेरेंट्स हैं ना उन्होंने प्रॉब्लम क्रिएट कर रखी हो आप दोनों के बीच में। ओके, आपके पेरेंट्स की वजह से, फैमिली की वजह से, फैमिली का बर्डन भी हो सकता है आप दोनों के ऊपर बहुत ज़्यादा हो, ठीक है, जिसकी वजह से भी प्रॉब्लम हो जाती है आप दोनों के बीच में। और ये बंदा किसी तरीके का कोई इनिशिएटिव नहीं ले पाता है जबकि ये लेना चाहता है, बिकॉज इसको ऐसा लगता है कि आपके साथ का जो relationship है ना वो एक तरीके का ऐसा रिलेशन है जिसके अंदर मुझे होना ही चाहिए, मैं नहीं हूँ दैट मीन्स कि ये मेरी गलती चल रही है। एक तरीके की ना इसको आपके साथ में अवेयरनेस आती है, इसको नई नई चीज़ें सीखने को मिलती हैं आपके साथ, ठीक है। तो इसको ये रिलेशन बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव इसको लगता है ये रिलेशन, ठीक है। फिर हमारे पास यहाँ पे इंटेंसिटी का भी कार्ड है, ओके। तो फॉर श्योर डेफिनेटली इस, इस, इस चीज़ की जो इंटेंसिटी है, इस चीज़ का जो मतलब एक तरीके का खिंचाव इसको जो महसूस होता है ना, वो और किसी के साथ महसूस इसको नहीं होता। इसलिए ये इस relationship के ऊपर ना तो डिनाई कर पा रहा है और ना कोई स्टेप ले पा रहा है, because इसकी सिचुएशंस भी बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है इन दोनों, ठीक है। अपने आप को अगर आप दोनों ने एक दूसरे को ब्लॉक कर रखा है या फिर बात बात नहीं हो रही है ना, तो फॉर श्योर आप दोनों एक दूसरे को लेकर के बहुत ज़्यादा ना सपरेटिव फील करते हो। सपरेटिव इन सेंस कि बहुत ज़्यादा दबा हुआ सा, भिचा हुआ सा महसूस करते हो, सफोकेटेड सा महसूस करते हो, ठीक है। और ये पर्सन किसी तरीके का स्टेप नहीं ले पाता है। चलिए कुछ इसकी तरफ से मैसेजेस देखते हैं हम लोग आज। <clears throat> ये कार्ड मैं नहीं लूँगी, <laughs> मैं शफल कर ही रही थी और ये आ गया तो नहीं लूँगी। You make me smile, you are wise and witty, okay. आप इन्हें हमेशा हंसने का एक रीज़न देते हो, इन्हें लगता है आप बहुत ज़्यादा लॉयल हो। फिर हमारे पास you make me a positive person, आपने इस पर्सन को एक पॉजिटिव इंसान बनाया है। फिर हमारे पास यहाँ पे है you do things to make me happy, और आप हमेशा वही चीज़ें करते हो जिसकी वजह से ये पर्सन जो है खुश महसूस कर सके। तो ये इसके कुछ थॉट्स हैं। तो फॉर श्योर पर्सन जो है आपके इस relationship को किसी तरीके का कोई टाइम पास relationship नहीं समझते हैं, बहुत ज़्यादा प्योर पॉजिटिव थॉट्स है उनके, ठीक है। उन्हें एक्चुअल में अब एहसास हो गया है, चाहे वो आपसे दूर हो या ठीक तरीके से बात नहीं हो रही हो, चाहे ऑन एंड ऑफ रिलेशन हो, इस पर्सन को इस चीज़ का एहसास हो गया है कि हाँ फॉर श्योर ये जो पर्सन है, मतलब जो आप हो, इसके साथ का जो relationship है वो एक तरीके का soulmate कनेक्शन है, ठीक है। या फिर कोई ऐसा कनेक्शन ज़रूर है जो कि मेड फॉर ईच अदर वाली फीलिंग्स रखता है, ठीक है। So this is all for today guys. I hope आप सब लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा आज का वीडियो। थोड़ा सा टॉपिक डिफरेंट था एंड, uh, अगर अच्छा लगा है then please let me know in the comment section, like this video, subscribe to our channel, और आप किसी भी तरीके की PERSONAL PAID READINGS- सेशन लेने के लिए मुझे मेल कर सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, बिकॉज अभी 2021 न्यू ईयर का ऑफर चल रहा है। अपना अपना ध्यान रखें। बाय।